हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe में डेली लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। जानें आखिर क्यों लगाई जाती है शादी में दुल्हन को मेहंदी। दोस्तों, ये तो सभी जानते ही हैं कि शादी में व और भी अन्य कई त्योहारों में मेहंदी का प्रचलन काफ़ी पुराने समय से होता आ रहा है, क्योंकि मेहंदी नारी श्रृंगार का एक अभिन्न अंग माना जाता है, जिसके बिना हर रीति रिवाज अधूरा माना जाता है। मेहंदी किसी भी महिला के हाथों में चार चांद लगा देती है, तभी तो हमारे सभी त्योहारों के साथ ही शादी विवाह के अवसर में भी मेहंदी का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। मेहंदी लगाना हर लड़की का शौक होता है, कोई भी त्योहार हो या शादी हो, मेहंदी जरूर लगती है। पर दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मेहंदी हाथों की सुंदरता बढ़ाने के अलावा और किस लिए लगाई जाती है? तो आज हम आपको बताएंगे कि आखिर शादी व त्योहारों में मेहंदी क्यों लगाई जाती है। शादी में मेहंदी का महत्व। जी हाँ दोस्तों, हाथों में रचने वाली मेहंदी एक खिलता रंग ही नहीं बल्कि हमारी संस्कृति का हिस्सा भी मानी जाती है। मेहंदी हमारे आने वाली हर खुशियों का प्रतीक मानी जाती है, इसलिए इसे विवाह के समय लगाना बहुत जरूरी और शुभ भी माना जाता है। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि मेहंदी का रंग जितना ज़्यादा खिलता है, हमारे घर की खुशियाँ भी उतनी ही खिलकर आती हैं। इसलिए हर दुल्हन के हाथ में मेहंदी के रंग को बड़े ही गौर से देखा जाता है कि मेहंदी का रंग कितना डार्क है। जहाँ दुल्हन के पूरे हाथ में मेहंदी लगाने का रिवाज है, तो वहीं दूल्हे को भी मेहंदी जरूर लगाई जाती है, क्योंकि विवाह में मेहंदी लगाना बहुत शुभ माना जाता है। प्यार का प्रतीक। जी हाँ दोस्तों, दूल्हा दुल्हन के हाथ में मेहंदी का लगना उनके जीवन के साथ उनके परिवारों के बीच प्यार और स्नेह का प्रतीक भी माना जाता है। दुल्हन के हाथों में लगी मेहंदी का रंग जितना गहरा होगा, उतना ही पति पत्नी के बीच का रिश्ता अटूट रूप से निखरता रहेगा। मेहंदी का रंग दोनों के अटूट प्रेम को दर्शाता है। ऐसा कहा जाता है कि मेहंदी का रंग जितना गहरा होता है, उनके बीच प्यार भी उतना ही गहरा होता है, शुभ माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, दूल्हा और दुल्हन के हाथों में लगी मेहंदी का रंग जितने दिनों तक दोनों के हाथों पर रहता है, उतना ही दोनों की जीवन की खुशियों का शुभ संकेत माना जाता है। शुभ कार्यों में मेहंदी का बहुत महत्व होता है, इसलिए घर में कोई भी शुभ कार्य होने पर मेहंदी जरूर लगाई जाती है। औषधि गुण। जी हाँ दोस्तों, मेहंदी में कई प्रकार के औषधि गुण भी पाए जाते हैं, जो शरीर में शीतलता बनाए रखने में मदद करते हैं। शादी के समय बढ़ते दिमागी परेशानी से राहत देने में मेहंदी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह हमारे शरीर में शीतलता देने के साथ सिर दर्द और थकान से भी छुटकारा दिलाती है। मेहंदी लगाने से त्वचा संबंधी रोग भी दूर होते हैं, साथ ही ये त्वचा की नमी को बनाए रखने का काम भी करती है। प्रेम संबंध मजबूत होते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कहते हैं कि दुल्हन के हाथों में लगी मेहंदी का रंग जितना अधिक निखर कर आता है, उसका प्यार पति के प्रति बहुत गहरा बना रहता है और उसको पति के साथ साथ ससुराल वालों का भी भरपूर प्यार मिलता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई सभी जानकारियाँ पसंद आई हो तो हमारे चैनल Upchar Nuskhe को आज ही सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर करें।